अलो गाईज अस्सलाम उलेकुम चलिए आज बनाते हैं आलू परवर की मसाले वाली सब्जी परवर ये उबला हुआ आलू छिलके छोटे टुकडे में कर लिया गया है और ये परवर है अद्रक, लस्टन, मिर्ची, टमाटर, जीरा और इधर सब गरम मसाला है गरम मसाले में गरम मसाला है, हल्दी है, लाल मिर्ची है, धनिया है और नमक है कोत्मीर पियास खड़ाहिद में थोला तेल डाल दिया बिसमें डाल दिया परवर फ्रवर हो गया हमारा फ्रवर निकाल लता है क्योंकि इसमें बहुत टाइम नहीं लगता पकाने में जटपट तयार होती है यह और अच्छी भी लगती है अब इसमें दालेंगे दो तेज पत्ता जो मैंने डाल दिया है पटी हुई पियाज, एक छोटी ही पियाज है बहुत बड़ी नी है इसको हलका ब्राउन करेंगे क्योंकि पियाज भी बहुत ब्राउन नी चीह है क्योंकि इसमें सब्जी में इतने ही अच्छी लगती है कि इसमें जाएगा मसाला अग्ठरक लशन मिरची टमाटर जो रखा था वही गिलंडर करके डाला गया और इसको थोड़ा से पानी है कि फानी इतना है कि जो मसाला भूला गया है बस गिलंडर बस वही डाला गया है सब डाल दिया गया है खड़ा मसाला जितना गरम मसाला मारे पास था वो सब डाल दिया गया है गरम मसाले में भी बहुत चीज नहीं है ढ़क के हम दो मिनट के लिए इसको पकाएंगे और इधर बन रही है पूरी पूरी भी आप लोग को दिखती होगी क्योंकि ये तरकारी के साथ पूरी ही अच्छी लगती है कि मसाला भी हमारा अच्छा हो गया है इसमें डाल दिये परवाथ अब दो मिनट के लिए इसमें उबला हुआ आलू जाएगा आलू को भी बस दो मिनट के लिए पकाना है बहुत जादा नहीं है कि इसने थोड़ा सा पानी जाएगा एक कि बहुत जादा पानी नहीं डालना है थोड़ा से नमक नमक कम लग रहा है थोड़ी से धनिया धनिया भी अपने हिसाब से डालें बहुत जादा नहीं हर चीब सवात के अधिसार अच्छा लगता है यह हो गई हमारी एक मिनट के लिए इसको बॉल करेंगे तरकारी तयार पूरी है आजाएए खाने के लिए और मेरी वीडियो अच्छी लगती हो लाइक करिए कमेंट करिए सेर करिए आजाएए खाने के लिए देखिए कलर देखिए सबजी का कितना अच्छा है बहुत खुशूर है